फ्रेंडशिप, यारी दोस्ती क्या है? मतलब ये दोस्तों के साथ गप्पे लड़ाना, बकवास करना, एक दूसरे की टांग खींचना या दोस्त के लिए अपनी जान की बाजी तक लगा देना। मैंने अभी हाल ही के अंदर Manjummel Boys Disney Plus Hotstar के ऊपर जो ओटीटी प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर रिलीज हुई उस मूवी को देखा। तकरीबन इस मूवी की जो लेंथ है वो दो घंटे के आसपास है और मुझे नहीं पता था इस मूवी के बारे में कि ये जो मूवी है वो रियल इंसिडेंट के ऊपर आधारित एक मूवी है। जब मुझे इस मूवी के जब एंड हुआ, उस एंड होने पर लास्ट में जो पिक्चर्स दिखाई गई, रियल पिक्चर्स दिखाई गई, वो जो मैंने देखी ना यार, रोंगटे खड़े हो गए, शौक लग गया यार उस वक्त जो मैंने वो वहां देखा कि यार मैंने पोज किया, पोज करके बहुत अच्छे से ध्यान से मैंने देखा कि यार ये सब चीजें इन्होंने रियल इंसिडेंट के ऊपर आधारित थी, ये सब चीजें हमें देखने को मिली हैं। खैर Manjummel Boys की जो मूवी है, Manjummel Boys जो मूवी है उसकी कहानी की अगर हम बात करें तो देखो, कुछ दोस्त हैं, उनका ग्रुप जो है वो घूमने जाने के लिए एक प्लानिंग करते हैं कि भाई हम घूमने जाएंगे, जैसे यार दोस्त डेफिनेटली जो करते ही हैं। अब जो एक गुना केव करके एक जगह है, वहां पर ये जाते हैं घूमने और सुभाष नाम का जो एक दोस्त होता है, इन इन दोस्तों में से एक लड़के का नाम है, वो सुभाष का एक गड्ढा कह सकते हैं, जो वहां पर गुना के में गड्ढा है या फिर उसे गड्ढा ही कहेंगे, उस गड्ढे में गिर जाते हैं। और इस गड्ढे में गिरने के बाद जो उसके जो यार दोस्त हैं वो कैसे हार नहीं मानते हैं, उसको अकेला छोड़कर नहीं जाते हैं, बावजूद इसके कि उनको नेगेटिव पे नेगेटिव कमेंट वहां पे जो लोग थे वो बताए जा रहे थे कि यार इस गड्ढे में गिरने वाला आज तक कभी वापस नहीं आया, वो मर गया, इवन उसकी बॉडी तक कभी वापस नहीं मिली, तो तुम कौन सा अपने दोस्त को वापस लेके चले जाओगे। तो बावजूद इन सब चीजों के लड़ते हुए ये जो दोस्त हैं अपने दोस्त के लिए खड़े रहते हैं और अपने दोस्त को बचाते हैं, सरवाइव करके लेके आते हैं उसको, वाकई में बहुत कमाल की चीज है। और यार ये सब चीजें रियल में हुई हैं, ऐसा नहीं है कि वो इमेजिनरी था, बस आपने ऐसे ही कह दिया, ऐसे ही मनगढ़ंत कहानी बना दी, नहीं, ये सब चीजें रियल में हुई हैं। अगर आपके पास ऐसे, आपने अगर ये सीन देखे हैं इस मूवी के और आपके पास कोई ऐसा दोस्त है ना, या फिर मैं सच कहूँ यार आप बहुत ज्यादा खुशकिस्मत हो, क्योंकि ऐसे दोस्त बहुत मुश्किल से मिलते हैं, या फिर भगवान उनकी किस्मत में वो दोस्त लिखते हैं कि भाई तेरे को ऐसा दोस्त दे रहा हूं कि जो तेरे लिए जान की बाजी तक लगा देगा। यार मैं जब ये सब चीजें बोल रहा हूँ, ये वो उस वक्त जो माहौल मैंने जो फील किया कि भाई ये रियल इंसिडेंट पे मेरे रोंगटे खड़े हो गए यार। अभी भी वो फीलिंग हो रही है बार बार कि यार ऐसे भी दोस्त हैं, कमाल की बात है यार। मुझे वो फ्रेंडशिप वाली जो चीज़ है ना, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई। इमोशनली जिस तरीके का इस मूवी में टच दिया गया वो मुझे वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। दोस्तों के साथ मजाक करते हैं, उनकी टांग खींचते हैं, उनको मतलब कभी-कभी उनके घर पे भी फंसवा देते हैं, जो हम ऑब्वियसली करते ही हैं लड़के आपस में। तो एक इसके अलावा दोस्त के लिए अपनी एक रियल दोस्ती निभाना जो मुझे इस मूवी में देखने को मिली फ्रेंडशिप के लिहाज से, तो मुझे वो ये मूवी जो बहुत ज़्यादा पसंद आई है। इसके अलावा मूवी जो टेक्निकली वेल मेड है, ब्रिलियंट है यार, सच कहूंगा। और जो इसमें परफॉर्मेंस के लिए जो कास्ट लिया गया है वो वाकई में जबरदस्त है यार। इसमें आप किसी को भी उठा के देख लीजिए, भले जो आप ये इसमें टैक्सी ड्राइवर को भी देखेंगे ना, उसने भी अपना रोल जो बहुत शिद्दत से, बड़ी ईमानदारी से निभाया और हर एक कलाकार ने अपने परफॉर्मेंस बहुत ईमानदारी से आपके सामने रिप्रेजेंट किया। मुझे वो बहुत ज्यादा पसंद आई। ये एक मलयालम मूवी है। अभी इससे पहले मैंने एक मूवी का Review किया था प्रेमल्लू, वो भी एक मलयालम मूवी थी, जिसमें मैंने आप लोगों को बताया कि जो Malayalam Movies होती है ना यार, उनकी एक अलग ही बात होती है। वो एक कितनी ज्यादा रियलिस्टिक होती है कि आप उसको रियल लाइफ से भी कहीं ना कहीं कंपेयर कर पाओगे। जैसे दोस्त जो इसमें फ्रेंडशिप दिखाई गई है, जिस तरीके की वो हरकतें होती हैं, डेफिनेटली आप उसको रिलेट कर पाओगे कि यार लड़के तो ऐसे ही होते हैं, ऐसी ही हरकतें करते हैं। जो मैं कहूंगा कि यार मलयालम लैंग्वेज या जो भाषा के अंदर जो मूवीज आती हैं वो इतने अच्छे तरीके से हमारे सामने रखी गई हैं कि ये कोई दिखावा के ऊपर नहीं है, शो ऑफ के नहीं है। भाई आपने देखा इसके अंदर बहुत सिंपल जो लोग देखने को मिल रहे हैं, एक जो उनकी ड्रेसिंग सेंस आप देखेंगे, जो प्रेमल्लू मूवी मैंने देखी या फिर ये जो मैंने Manjummel Boys करके देखी, बहुत बढ़िया तरीके से। हाँ, दोनों की कहानी अलग है, ये तो रियल इंसिडेंट पे आधारित है, लेकिन जो आप देखेंगे ना इनकी सादगी, वो बहुत बढ़िया चीज है, मुझे वो बहुत ज्यादा पसंद आई है। परफॉर्मेंस वाइज बात कर लूं, सिनेमेटोग्राफी वाइज बात कर लूं, या फिर रियल इंसिडेंट को थ्रिल के तौर पे इन्होंने दिखाना, मूवी को बेहतर बनाने के लिए और भी चीजें इन्होंने यूज की हैं जो इस मूवी को बहुत ज्यादा अच्छा बनाती हैं। और सबसे ज्यादा तो यार गूज़बम्प या फिर कहूँ इमोशनल आप तब हो जाओगे कि जब आप देखोगे यार ये दोस्त के लिए ये सब चीजें कर रहे हैं। मुझे वो बहुत ज़्यादा सीन पसंद आया। तो देखो मुझे मेरे पर्सपेक्टिव से तो मूवी बहुत बढ़िया है, एक बार आप इसको डेफिनेटली ट्राई करिए। कोई भी वल्गर सीन इन्होंने नहीं डाला है, एक साफ सुथरी एक तरीके से इन्होंने चीज़ों को दिखाने की कोशिश की है, कोशिश की है, मतलब बहुत अच्छे से चीज़ों को दिखाया ही है। हिंदी डब की बात करूँ तो अच्छी हिंदी डबिंग है मेरी तरफ से। तो यार देखो इस मूवी को मैं देना चाहूँगा एट आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने इस मूवी को देखा है तो प्लीज़ कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी, और अगर नहीं देखा तो यार वेट किस चीज़ का, एक बार जाकर देखिए। कोई शो ऑफ वाली मूवी नहीं है, बहुत अच्छे तरीके से चीज़ों को दिखाया गया है। बॉलीवुड के जिस तरीके के हम देखते हैं वो फेक चीज़ें वो नहीं है, इसलिए ये मूवी आपको देखनी चाहिए। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।